हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, यूपी बोर्ड के द्वारा जो चित्रकला का पेपर वायरल किया गया है, इसी प्रश्न पत्र में से आपके बोर्ड के एग्ज़ाम 25 फरवरी को यहीं से प्रश्न बनेंगे फ्रेंड्स। तो इस प्रश्न पत्र का हल जो है आप ज़रूर देखिएगा और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, जिससे आप बोर्ड के एग्ज़ाम में चित्रकला में 70 में 70 नंबर आप आसानी से प्राप्त कर सकें। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, जो चित्रकला का पेपर है आपका जो पूर्णांक होगा 70 नंबर का होगा, जिसमें आपको समय मिलेगा तीन घंटा पंद्रह मिनट का। इसमें पंद्रह मिनट जो होगा आपको प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए समय दिया जाएगा। फ्रेंड्स, इसमें आप कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसके बारे में आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए इसके बारे में आपको बताते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे खंड क है। खंड क में आलेखन कला और प्राविधिक कला के प्रत्येक 20 बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे, ठीक है। और जो बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे, प्रत्येक जो प्रश्न प्रश्न होगा आपका एक नंबर का होगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स, आपको आलेखन कला या प्राविधिक कला में से किसी एक भाग का ही आपको आंसर बोर्ड के एग्जाम में देना है। जिस भाग का आप चयन किए होंगे उसी का आंसर सिर्फ आप दीजिएगा, आलेखन कला या प्राविधिक कला दोनों में से किसी एक का। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको आलेखन कला के 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और प्राविधिक कला के 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बताएंगे। चलिए फ्रेंड्स, अब देखते हैं आलेखन कला के 20 महत्वपूर्ण प्रश्न जो 20 अंक के होंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका पहला सवाल है कि मुख्य रंग कितने होते हैं, जिसका ऑप्शन है 3, 2, 5 और 7। देखिए फ्रेंड्स, आप मुख्य रंग जो होते हैं उसको याद रखिएगा कि मुख्य रंग तो होते हैं आपके 3, इन तीनों के नाम याद रखिएगा। आपका इसमें पहला होता है लाल, मुख्य रंग में कौन आएगा पहला? लाल। फिर इसके बाद आपका आता है नीला, ठीक है। फिर इसके बाद आप याद रखिएगा पीला। तो देखिए मुख्य रंग या प्राथमिक रंग कितने होते हैं? 3 होते हैं, जिसमें लाल, नीला, पीला, इसको आप याद रखिएगा तीनों को। तो फ्रेंड्स, इस प्रश्न का आपका सही जवाब होगा क, मुख्य रंग कितने होते हैं? 3। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि इनमें शीतल रंग कौन सा है? ऑप्शन है हरा, लाल, नारंगी, पीला। फ्रेंड्स, जिस प्रश्न का आंसर आपको पहले से पता हो उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखा करें। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका शीतल रंग होगा आपका कौन सा? हरा। तो इस प्रश्न का आपका सही जवाब होगा क। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि निम्न में से कौन सा गर्म रंग है? तो फ्रेंड्स, ऑप्शन है लाल, नीला, हरा, धानी। तो फ्रेंड्स, जो गर्म रंग होता है वह होता है आपका लाल। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा क। और फ्रेंड्स, यदि प्रश्न पूछता है कि ठंडा रंग कौन सा है, तो इसका सही जवाब होगा हरा। तो गर्म रंग लाल है और ठंडा रंग आपका हरा है।
आपके सामने अगला नंबर का सवाल है चौथा नंबर का कि ओस्टवाल्ड चक्र में कितने रंग होते हैं? ऑप्शन है आठ होंगे, सात होंगे, छः होगा या पाँच होगा। तो फ्रेंड्स जो ओस्टवाल्ड होता है उसमें टोटल कितने रंग होते हैं? आठ रंग होते हैं। इसका सही जवाब क होगा। फिर इसके साथ में आप फ्रेंड्स याद रखिएगा जो इंद्रधनुष होता है, इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? टोटल सात रंग होते हैं। ठीक है, तो ओस्टवाल्ड में आठ याद रखिएगा और इंद्रधनुष में सात याद रखिएगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है पांचवा नंबर का कि निम्नलिखित में द्वितीय रंग कौन सा है? ऑप्शन है नारंगी, लाल, पीला, नीला। तो फ्रेंड्स द्वितीय रंगों की संख्या कितनी होती है? तीन होती है। इसमें से आपका द्वितीय रंग कौन सा है? तो नारंगी है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? नारंगी। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि तटस्थ रेखा कौन सी, तटस्थ रंग कौन सा है? ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन है सफेद काला, नारंगी पीला, लाल नीला या हरा पीला। तो फ्रेंड्स जो तटस्थ रंग होता है आपका होता है सफेद काला। इस प्रश्न का सही जवाब होगा क। फ्रेंड्स इसके साथ में आप याद जरूर रखिएगा कि सफेद जो रंग होता है ना, इसका विरोधी रंग कौन सा होता है? तो सफेद सफेद रंग का जो विरोधी रंग होता है काला होता है। साथ में इस प्रश्न को भी आप याद रखिएगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि प्राथमिक अथवा मुख्य रंग कौन सा है? ऑप्शन है हरा, आसमानी, पीला, लाल, नीला, पीला, काला, सफेद, भूरा, नारंगी, धानी, आसमानी। तो फ्रेंड्स अभी आपको बताएं कि जो प्राथमिक रंग होते हैं कितने होते हैं? तीन होते हैं, जिसमें लाल, नीला, पीला आता है। तो इसका सही जवाब होगा आपका ख। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है आठवां नंबर का कि कौन से रंगों का माध्यम पारदर्शी होता है? ऑप्शन है जल रंग का, तैल रंग का, एक्रिलिक रंग का या पेस्टल रंग का। तो देखिए फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा आपका ख, तैल रंग का। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि सफ़ेद का विरोधी रंग कौन सा होता है? ऑप्शन है काला होगा, नीला होगा, आसमानी होगा, नारंगी होगा। तो फ्रेंड्स अभी आपको बताएं कि सफ़ेद का विरोधी रंग कौन सा होता है? तो काला रंग होता है। तो इसका सही जवाब होगा आपका क। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है दसवां नंबर का कि लाल रंग में नीला रंग मिलाने पर कौन सा रंग मिलता है फ्रेंड्स? ये देखिए ऑप्शन है बैगनी होगा, आसमानी होगा, नारंगी होगा या भूरा होगा। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का आपका सही जवाब होगा बैगनी। यदि हम लाल रंग में नीला रंग मिलाते हैं तो आपका बैगनी रंग मिलता है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि पीले रंग में लाल रंग मिलाने पर कौन सा रंग मिलता है? ऑप्शन है नारंगी, धानी, बैगनी या आसमानी। तो फ्रेंड्स पीले रंग में यदि हम लाल रंग को मिलाते हैं तो आपका नारंगी रंग मिलता है। इस प्रश्न को साथ में आप याद रखिएगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है जो बारह नंबर का है कि द्वितीय रंग कितने होते हैं, तो फ्रेंड्स अभी आपको बताएं कि जो प्राथमिक रंगों की संख्या तीन होती है और द्वितीय रंगों की संख्या कितनी होती है, तीन होती है। तो इस प्रश्न का आपका सही जवाब होगा घ। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि पीले रंग का विरोधी रंग कौन सा होता है। ठीक है, ये ऑप्शन है नीला होगा, सफ़ेद होगा, हरा होगा या धानी होगा। तो पीला रंग का जो विरोधी रंग होता है फ्रेंड्स आपका नीला होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा क। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है चौदहवां नंबर का कि इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं। ऑप्शन है सात, आठ, नौ, दस। तो फ्रेंड्स अभी आपको बताए हैं कि जो इंद्रधनुष होता है उसमें टोटल रंग कितने होते हैं, सात होते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा आपका क। ओस्टवाल्ड में कितने होते हैं फ्रेंड्स, तो ओस्टवाल्ड में होते हैं आठ रंग। ठीक है, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है पंद्रहवां नंबर का कि कला शब्द किस भाषा का है। तो फ्रेंड्स आपको बताना है कि जो कला शब्द होता है किस भाषा का है, का है। ऑप्शन है संस्कृति का है, हिंदी का है, फारसी का या पाली का। तो इसका सही जवाब होगा आपका क, कला शब्द संस्कृति भाषा का है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा अधिक काली होती है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आप कंसेप्ट याद रखिएगा जिससे आप आसानी से आंसर दे सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स जैसे वन बी होता है, कामा टू बी होता है, डॉट डॉट इसी तरह करके नाइन बी तक होता है। ठीक है, इसके आगे भी होता है। देखिए इस इधर यदि हम बढ़ते हैं वन बी से लेकर यदि ग्रेड बढ़ रहा है तो आपकी जो रेखा होगी अधिक काली होती चली जाती है। ठीक है, तो देखिए इधर जैसे ही बढ़ेंगे तो आपकी रेखा क्या होगी, काली हो जाएगी। और देखिए इसको याद कैसे रखेंगे, बी मतलब होता है ब्लैक, ब्लैक से आप काला याद रख सकते हैं। तो देखिए इसमें कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा अधिक काली होती है। तो देखिए एच बी है, एच है, एच है, तो यहाँ पे बी से मतलब है, तो यहाँ पे दिया है आपका टू बी, तो इसका सही जवाब होगा आपका क। और सबसे काली पूछता फ्रेंड्स, यदि ऑप्शन में नाइन बी रहता तो आपका सही जवाब क्या होता, नाइन बी होता। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है सत्रहवां नंबर का कि कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा हल्की होती है। ऑप्शन है two H, H B, two B या फोर बी। देखिए फ्रेंड्स इसको भी याद रखिएगा कि देखिए one H, two H, dot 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 करके ये नाइन एच तक होता है। इसमें जैसे ही इसकी ग्रेड की संख्या बढ़ती चली जाती है तो रेखा हल्की होती चली जाती है। ठीक है, तो देखिए फ्रेंड्स जैसे इसमें ग्रेड बढ़ेगा वो रेखा क्या होगी, हल्की होगी, यानी वन एच से हल्का टू एच होगा, टू एच सबसे हल्का किससे बनेगा, नाइन एच से। लेकिन यहाँ पे फ्रेंड्स ऑप्शन देखेंगे आप ना, तो ऑप्शन में सिर्फ टू एच दिया, टू एच दिया है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, क। यदि ऑप्शन में नाइन एच रहता तो इसका सही जवाब क्या होता, नाइन एच होता, यानी नाइन एच से जो होता है सबसे हल्की रेखा बनती है। तो इसको याद रखिएगा कि जैसे आप इधर बढ़ते चले जाएंगे तो आपकी क्या होगी कि रेखा आपकी हल्की बनती चली जाती है।
आपके सामने अगला नंबर का सवाल अट्ठारह नंबर का कि फूल और कली के बाहरी रेखाओं को बनाने के लिए किस नंबर का ब्रश का प्रयोग करते हैं? आपके सामने का दो नंबर का, चार नंबर का, छः नंबर का या सात नंबर का। तो फ्रेंड्स इसको डायरेक्ट याद रखिएगा कि दो नंबर का ब्रश की आवश्यकता पड़ती है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है यहाँ पे उन्नीसवां नंबर का कि बनावट की दृष्टि से आलेखन कितने प्रकार के होते हैं? ऑप्शन है चार प्रकार के होंगे, दो प्रकार के होंगे, तीन प्रकार के, छह प्रकार के। बनावट की दृष्टि से देखा जाए फ्रेंड्स आलेखन तो चार प्रकार के होते हैं, तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका क। ठीक है, आपके सामने बीसवां नंबर का सवाल है कि छत के केंद्र को अलंकृत करने के लिए कौन सा आलेखन उपयुक्त है? तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब क्या होगा क। देखिए केंद्र से आप याद रखिएगा केंद्रीय आलेखन, केंद्र से क्या याद रखेंगे? केंद्रीय आलेखन आप डायरेक्ट याद रख सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए आपको प्राविधिक कला आ गया। अब फ्रेंड्स आपको बताए हैं कि आपको प्राविधिक कला करना है या आलेखन कला, इन दोनों में से किसी एक को ही करना है। तो यहाँ पे प्राविधिक कला के जितने इंपॉर्टेंट सवाल है देख लेते हैं। यह भी आपका 20 अंक का रहेगा, ठीक है, 20 प्रश्न रहेंगे, 20 अंक का रहेगा। आपका पहला है कि समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है? ऑप्शन है 60, 45, 30, 90 अंश। देखिए फ्रेंड्स समबाहु त्रिभुज के बारे में आप याद रखिए, समबाहु त्रिभुज है, समबाहु त्रिभुज में क्या होता है कि प्रत्येक भुजा बराबर होती है, इसमें जो प्रत्येक कोण होता है आपस में बराबर होता है, और प्रत्येक कोण कितने होता, कितने अंश का होता है समबाहु त्रिभुज का? 60 अंश का। तो इसका सही जवाब होगा आपका क। ठीक है, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि संपूर्ण कोण होता है। देखिए ऑप्शन है 360, 120, 180, 60 अंश। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे संपूर्ण को एक संपूर्ण, देखिए आप पूरा कंसेप्ट सीख लीजिए। संपूर्ण एक पूछा है, एक होता है संपूरक, एक होता है संपूरक, ठीक है, एक होता है संपूरक, एक होता है कोटिपूरक। क्या होता है? कोटिपूरक। तीनों को याद रखिएगा, इन तीनों में सही सवाल देगा आपका। देखिए संपूर्ण कोण होता है जो ना संपूर्ण कोण कहे तो ये इसका क्या होता है 360 अंश होगा। संपूर्ण कहेगा तो 360 होगा, ठीक है। लेकिन संपूरक कहेगा ना तो दो कोणों का योग यदि 180 अंश होगा ना, 180 अंश तो हो जाता है संपूरक। यदि कोटिपूरक कहेगा फ्रेंड्स तो दो कोणों का योग यदि 90 अंश होता है तो उसे हम बोलते हैं कोटिपूरक। तो देखिए याद, याद रखिएगा कि जो संपूर्ण कोण होता है 360 अंश का होगा। यदि संपूरक कोण कहता है तो दो कोणों का योग 180 अंश होता है तो संपूरक बोलते हैं। कोटिपूरक का मतलब होता है दो कोणों का योग यदि 90 अंश होता है तो वो हो जाता है कोटिपूरक कोण। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका जो पूछा है संपूर्ण कोण पूछा है, तो इसलिए इसका सही जवाब क्या होगा 360 अंश होगा।
आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, तीसरा नंबर का, कि सम समकोण कितने अंश का होता है। तो फ्रेंड्स आपको पता होगा कि समकोण कितने अंश का होता है, 90 अंश का। तो फ्रेंड्स जो मैथ से पढ़ते हैं तो मैथ वाले सभी इस प्रश्नों का आंसर जानते हैं कि समकोण किसे कहते हैं, समपूरक, समबाहु किसे कहते हैं। तो उनके लिए मैथ वालों के लिए ये बहुत आसान होता है। तो समकोण कितने अंश का होता है, का 90 अंश का होगा। चलिए अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है जो चौथा नंबर का है कि वर्ग का प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है। देखिए फ्रेंड्स जो वर्ग जो होता है ना, वर्ग के बारे में सीख लीजिए। देखिए वर्ग में क्या होता है, इसकी चारों भुजाएं आपस में क्या होती है, बराबर होती है। इसमें प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है, 90 अंश का होता है प्रत्येक कोण। और चतुर्भुज के चारों कोणों का योग कितना होता है, यानी वर्ग के चारों कोणों का योग कितना हो जाएगा, 360 अंश। जितने बात बताएं इसको आप याद रखिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए अब देखते हैं कि वर्ग का प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है। तो वर्ग का प्रत्येक कोण 90 अंश का होता है, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए आपका अगला है कि एक वर्ग के आंतरिक कोणों का योग होगा 360 होगा, 180 होगा, 220 या 120। तो फ्रेंड्स अभी आपको बताएं कि वर्ग के चारों कोणों का योग कितना होता है, 360। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा आपका क होगा। चलिए देखते हैं अगले नंबर के सवाल को जो छठवां नंबर का है, कौन सी पेंस कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा अधिक काली होती है। तो फ्रेंड्स अभी आपको बताएं कि कौन सा होगा, टू बी होगा, अभी आपको समझाए हैं, उसको याद रखिएगा। आपका सातवां नंबर का सवाल है, देखिए यहाँ पे सातवां नंबर का सवाल क्या है कि वर्ग की चारों भुजाओं की नाप क्या होती है। तो वर्ग की चारों भुजाएं क्या होती है, अभी बताएं कि वर्ग की चारों भुजाएं आपस में बराबर होती है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, चारों भुजाएं बराबर होती है। आपके सामने आठवां नंबर का सवाल है कि मापनी में पहले बड़े मुख्य भाग में लिखा होता है। देखिए फ्रेंड्स जैसे आपका स्केल होगा तो स्केल में सबसे पहले क्या लिखा होता है, जीरो। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा आपका जीरो। मापनी में पहले बड़े मुख्य भाग पर क्या लिखा होता है, जीरो लिखा होता है, ठीक है। चलिए यहाँ नौवां नंबर के सवालों को देखते हैं। देखिए यहाँ पे एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं। तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा जो एक मीटर होता है ना, तो एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होता है। कितने होते हैं, सौ सेंटीमीटर। तो इस प्रश्न का सही जवाब आपका होगा क। आपके सामने ये दसवां नंबर का सवाल है कि वृत्त का आकार होता है। तो वृत्त कैसा होता है, गोले के आकार का होता है। ये कैसा होगा, क, यानी रिंग जो होता है फ्रेंड्स देखे होंगे रिंग, तो ऐसा आकार होता है, तो आपका क हो गया। आपके सामने ग्यारहवां नंबर का सवाल है कि इनमें से कौन सा आकार आयत के आकार का होता है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए आयत क्या होता है, जिसमें लंबाई चौड़ाई होता है, ठीक है। यह आपके आमने सामने की भुजाएं आयत में क्या होती है, बराबर होती है। इसमें भी प्रत्येक कोण नब्बे अंश का होता है। आयत के चारों कोणों का योग कितना होता है, 360 होता है, ठीक है, जैसे वर्ग में होता है।
अब देखिए फ्रेंड्स, इनमें से कौन सा आकार आयत है, आयताकार है? तो देखिए जो पहला वाला ऑप्शन दिया है ये एक वर्ग है, इसलिए कि चारों भुजाएं बराबर है। ख वाला जो है एक वृत्त है और ग का जो है एक आयत है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? ग। और जो घ दिया है ये आपका एक त्रिभुज है, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि इनमें से कौन सा एक आ, आकार त्रिभुजाकार है? तो फ्रेंड्स अभी बताएं कि त्रिभुज आकार का मतलब है तीन भुजाओं से घिरी हुई आकृति को क्या कहते हैं? त्रिभुज कहते हैं। तो इसमें से सही जवाब क्या होगा? क होगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। यह आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, देखिए क्या है कि रेखा किसे कहते हैं। देखिए फ्रेंड्स जो रेखा होती है ना, जो दो बिंदु होता है ना, दो बिंदु के बीच की दूरी जो होता है क्या कहलाता है? एक रेखा कहलाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा आपका क। रेखा किसे कहते हैं? तो दो बिंदु के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? रेखा कहते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन एक अधिक कोण है? तो देखिए फ्रेंड्स आप इस ऑप्शन को पढ़ सकते हैं। पहला दिया है नब्बे अंश से बड़ा लेकिन एक सौ अस्सी अंश से छोटा कम। देखिए ख है कि साठ अंश से बड़ा लेकिन एक सौ बीस अंश से कम, और ग दिया है तीन सौ साठ अंश से छोटा लेकिन एक सौ अस्सी अंश से अधिक, और घ उपयुक्त सभी। देखिए फ्रेंड्स अधिक कोण का मतलब यहाँ पर समझ लीजिए नब्बे अंश से आपका ये कोण क्या होगा? नब्बे अंश से बड़ा होगा, लेकिन एक सौ अस्सी अंश से यदि छोटा है तो वो किसके बीच में आता है? अधिक कोण के अंतर्गत आता है। तो इस प्रश्न का आपका सही जवाब क्या होगा? क होगा, नब्बे अंश से बड़ा लेकिन एक सौ अस्सी अंश से कम। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है पंद्रहवां नंबर का कि समबाहु त्रिभुज किसे कहते हैं? तो समबाहु त्रिभुज अभी बताएं, स्टार्टिंग में आपको बताएं कि समबाहु त्रिभुज में तीनों भुजाएं बराबर होती है, प्रत्येक कोण भी बराबर होता है, ठीक है। तो देखिए इसमें क वाला ऑप्शन देखिए, इसके तीनों भुजाओं के अंतःकोण क्या होते हैं? बराबर होते हैं। तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका? क होगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है जो सोलह नंबर का है, यहाँ पे देखिए, देखिए एक सौ अस्सी अंश के कोण को क्या कहते हैं? देखिए फ्रेंड जैसे ये रेखा होता है, ये बिंदु है, यहाँ पे जो कोण बनेगा ये होता है एक सौ अस्सी अंश, जिसे हम ऋजुरेखीय कोण या सरल रेखा कोण कहते हैं। इसका सही जवाब क्या होगा? क होगा। आपके सामने सत्रहवां नंबर का है कि वर्ग किसे कहते हैं? तो फ्रेंड्स वर्ग की चारों भुजाएं क्या होती है? बराबर होती है। तो इसका सही जवाब होगा क। अठारहवां नंबर का है कि एक डेसीमीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? तो एक डेसीमीटर में आप याद रखिएगा कितना होता है? दस सेंटीमीटर होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? क होगा। एक डेसीमीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? दस सेंटीमीटर होते हैं। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। यह आपके सामने अगला नंबर का सवाल है बीसवां नंबर का कि एक मीटर में कितना डेसीमीटर होता है? तो एक मीटर में दस डेसीमीटर होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? क होगा। इसको याद रखिएगा। बीसवां नंबर का सवाल है कि कौन सी पेंसिल से बनी रेखाएं हल्की होती है? तो फ्रेंड्स अभी आपको बताए थे कि कौन सी सबसे होती है, तो ग, यानी कि आप याद रखिए, देखिए वन एच होता है, टू एच होता है डॉट डॉट करके नाइन एच तक ना। तो इसमें से देखिए जैसे नाइन एच से सबसे हल्की बनती है, लेकिन इसमें नाइन एच ऑप्शन नहीं है, टू एच है तो टू एच से हल्की बनेगी। टू, टू एच से रेखाएं क्या बनाई जाती है, हल्की रेखाएं बनाई जाती हैं। चलिए फ्रेंड्स अब अगले सवालों को आपको बताते हैं। खंड ख, देखिए फ्रेंड्स जितने भी यहाँ पे चित्र दिए हैं इन्हीं चित्रों को आप बोर्ड के एग्जाम में बना के चले जाइए, इसी में से आपके बोर्ड के एग्जाम में सवाल आएंगे, ठीक है। देखिए आपको क्या करना है कि खंड ख को पढ़ के आप समझ लीजिए क्या करना है। देखिए खंड ख में है आपका प्राकृतिक दृश्य है, आलेखन या प्राविधि, तो इन तीनों में से किसी एक का ही आपको आंसर एग्जाम में देना है, चित्र बनाना है। प्राकृतिक दृश्य का बनाइए या आलेखन कीजिए या प्राविधि कला कीजिए, तो इन तीनों में से किसी एक का ही एग्जाम में आपको आंसर देना है और ये रहेगा आपका तीस नंबर का। चलिए आपको प्रश्न बताते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे प्रश्न है कि प्राकृतिक दृश्य पर देखते हैं, प्राकृतिक दृश्य में क्या कहा है। देखिए इसमें क्या होगा, बाईस गुणे अट्ठारह सेंटीमीटर के आयत, आयत में ग्रामीण सूर्योदय का दृश्य चित्रण कीजिए। खेत की ओर जाते हुए किसान का चित्रण तथा आकाश में पशु पक्षी की झो गांव की झोपड़ी तथा कुएं के पास घास चरती हुई गाय, इस प्रकार से चित्र बनाना है, जिसमें आपको सही संरचना परिप्रेक्ष्य देंगे तो आपको दस नंबर उस पर मिलेगा। संयोजन आपका सही होगा तो पाँच नंबर, सुसंगत एवं रंगों का चयन सही होगा तो दस नंबर, आकर्षण एवं सामान्य प्रभाव सही रहेगा तो पाँच नंबर। तो इस प्रकार से आपको इस प्रश्न पे तीस नंबर मिलेगा। यदि फ्रेंड्स ये आपको नहीं आ रहा है तो देखिए आप कौन सा कर सकते हैं, आपके सामने आलेखन है, इसको कर लीजिए। देखिए दिए गए ड्राइंग शीट पर सोलह गुणे बारह सेंटीमीटर के आयत में खिड़की के पर्दे के लिए एक इकाई वाले लयबद्ध आलेखन चित्रित कीजिए, जिसमें किसी भारतीय पुष्प कलियों एवं पत्तियों का सुंदर संयोजन, आलेखन, मछली का संपूर्ण संयोजन, ठीक है, तथा रंग योजना उत्तम हो। आलेखन में कम से कम तीन संगति वाले जल रंगों का प्रयोग करना है आपको। आलेखन में निम्न बिंदुओं पर विशेष ध्यान देना है। इकाई की मौलिकता आपका सही बनेगा तो आपको दस नंबर मिलेगा। लयात्मक रेखाखंड होगा सही होगा तो पाँच नंबर, उत्तम रंग संगति होगा तो दस नंबर, आकर्षण एवं सामान्य प्रभाव होगा तो उस पर दस नंबर मिलेगा। आपके सामने अथवा करके दिया है या प्राविधिक कला कीजिए आप। देखिए इसमें क्या करना है आपको कि निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं तीन के उत्तर देना है आपको। सभी प्रश्नों के अंक समान है, ठीक है। देखिए इसमें ध्यान दीजिएगा, रचना में निर्दिष्ट रेखाएं, रचनात्मक रेखाएं, अभिष्ट रेखाएं स्पष्ट रखना, रखना है आपको। रचना के रचनात्मक रेखाएं न मिटाएं आप बार बार। इसमें सिर्फ कार्य श्वेत फुलस्केप पेपर पर कीजिए। इसे भी अपने उत्तर पत्र के साथ संलग्न करके देना है आपको। देखिए आप यहाँ पे पांच प्रश्न देगा, ठीक है, पांच प्रश्न में से आपको तीन करना रहेगा। देखिए आप यहाँ पे क्या है फ्रेंड्स, क वाला प्रश्न है कि दो असमान वृत्त क और ख की अनुस्पर्शी उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा खींचना है आपको। ख रहेगा कि एक त्रिभुज जिसकी भुजाएं चार सेंटीमीटर, तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर के अंतर्गत एक वृत्त की रचना कीजिए जो त्रिभुज की तीनों भुजाओं का स्पर्श करे, ठीक है। अगला है कि एक समद्विबाहु त्रिभुज बनाइए जिसके प्रत्येक कोण पचास अंश का हो, इसके अंतर्गत एक अर्धवृत्त बनाना है आपको। इसके अलावा देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है आपका कि किसी चतुर्भुज क ख ग घ के क्षेत्रफल के बराबर त्रिभुज की रचना करना है। अंज्ञा है कि एक मापनी कीजिए जिसमें दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर एक मीटर दूरी प्रदर्शित कीजिए एवं जिसमें मी, जिसमें मीटर तथा डेसीमीटर पढ़े जा सके। मापनी की निरूपक भिन्न ज्ञात कीजिए। मापनी तीन मीटर छः डेसीमीटर की दूरी पर स्पष्ट रूप से करना है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे पाँच देगा तो पाँच में से आपको तीन करना है। अब देखिए फ्रेंड्स जो खंड ग है ना, तो आपको सभी को करना है खंड ग का। इसमें स्मृति चित्रण है जिसमें से दो प्रश्न करना रहेगा और आपका क्या रहेगा, प्रत्येक दस नंबर का रहेगा। यहाँ पे प्रश्न क के दो भाग हैं, क तथा ख है, ठीक है। दोनों ही भागों का चित्र बना, यानी कि इन दो प्रश्न क और ख दिया गया, इसमें से दोनों का चित्र बनाना है जिसमें से प्रत्येक में से आपको एक करना है। देखिए जो क है ना, निम्नलिखित में से किसी एक का स्मृति चित्र करना, वो भी पेंसिल से बनाना है। चित्र की माप आपको पंद्रह सेंटीमीटर से कम नहीं रखना है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको क्या करना है कि यहाँ पे पत्तियों सहित आम बनाना है, पत्तियों सहित अनार, पत्तियों सहित मूली या लौकी, इन चारों में से किसी एक का ही आपको चित्र पेंसिल के द्वारा बनाना है। अब फ्रेंड्स देखिए निम्नलिखित बिंदुओं पर आपको ध्यान देना है। रेखा आप स्पष्ट होगा तो चार अंक मिलेंगे उस पर, आकृति का अनुरूपता सही होगी तो छह अंक मिलेंगे। तो इन चारों में से किसी एक का ही हल कीजिएगा। सबसे ज़्यादा इसमें पूछता है तो पत्तियों सहित मूली आपसे ज़्यादा एग्जाम में पूछता है या पत्तियों सहित आम पूछ देता है, ठीक है। इन दोनों प्रश्न को जरूर आप हल कर लीजिएगा, इसी में से बोर्ड के एग्जाम में आ जाएगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, ख नंबर का है कि निम्नलिखित में से किसी एक का स्मृति चित्रण पेंसिल के माध्यम से बनाना है आपको, और वही चित्र की माप पंद्रह सेंटीमीटर से कम नहीं रखना है। देखिए आपके सामने चार है, एक सुराही है, सुराही के चित्र बना सकते हैं, खुला छाता बना सकते हैं, कप, प्लेट या जग। तो देखिए फ्रेंड्स इन चारों में से भी आपको एक ही करना है, जिसमें से सबसे ज़्यादा कप और प्लेट का चित्र बनाने के लिए सबसे ज़्यादा देता है। यह भी आपका रेखा षष्ठ होगा तो चार अंक मिलेगा, आकृति का अनुरूपता सही होगी तो छः अंक मिलेगा। यह भी आपका कितने नंबर का है, दस नंबर का है। तो फ्रेंड्स आप इस वीडियो, ये जो वीडियो है आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। देखिए फ्रेंड्स आप क्या कीजिए कि इन जितने भी प्रश्न इसी का आपसे प्रैक्टिस करके 25 फरवरी को आप एग्जाम देने चले जाइए, आपका 70 में 70 नंबर आसानी से मिल सकता है। देखिए फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगला वीडियो आपको कुछ समय के बाद अपलोड कर दिया जाएगा, उसे भी आप ज़रूर देखिएगा।